नमस्कार स्वागत है आपका दाहिन वोरियो निउस में जहां हम उठाते हैं आपकी आवाज सच के साथ राखी का त्योहार जो चारो तरफ खुशियां लाता है वहीं दूसरी तरफ यह त्योहार एक परिवार के लिए मातम बन गया एक बेहन राखी के त्योहार पर मीलो का सफर तैकर अपने भाई को राखी बानने जा रही थी लेकिन उसे क्या पता था कि राखी का ये दिन उसके लिए काला दिन साबित होगा बाईक पर सवार होकर पती पतनी और उनकी चार साल की बच्ची भाई को राखी बाढने यूपी के शामली से पानी पता रहे थे लेकिन बड़सल गाउं के पास अचानक एक ट्रक बाईक के ऊपर चड़ गया मोके पर ही महिला और उसकी बच्ची के मौत हो गई जबकि बाईक चालक घायल हो गया बहन अपने भाई से मिलने के लिए उच्चुक थी भाणजी अपने मामा के साथ खेलने को उताव ली थी पर अचानक एक हादसे ने उनकी जिन्दगी बदल कर रख दी खुशी का माहोल पल भर में मातम के माहोल में बदल गया फिलाल पुलिस ने महिला और उसकी चार साल की बच्ची का शव पोस्ट मातम के लिए भेज दिया है पुलिस ने ट्रक को कबजे में ले लिया है परंतु ट्रक चालक फरार है वही महिला का पती जो घायल है सीमा सुरक्षाबल में जवान है और कुछ दिन पहले ही वह एक महिने की छुटी लेकर आया था आदाय आई इसके पास में जो जो परसत के पास में ये मलखपूफाद्यान है बढ़ा हैं अंचरा में जड़े वह उफ़ाने शलिक लिखेजल यो द्राटी जो तैसने ही कायी को वहनाच के और लडगी एधेए मौत किस कि होई? मौत इसे ट्रक से किस कि होई? मतलब दोनों माद ही, मतलब लड़की की मेरी लड़की और आपकी दोती उसका चोटे आती कितने साल पहले शादी उड़ी थी? ये पांच वाट साल लग जा है, छेटा साल लग जा है रच साल की थी लड़की जो मरी हें, उनके नाम क्या है टी बेटी का, पत्नी का नाम जिंकी और बेटी का नाम गवर और भाई को राखि बांदने जा रहे थे? वह कहा रहते हैं पानी पत्तृ फानी पत्त्त ठीक है जिए अपति के हालत कैसी है? ठीक है जी, चोटे लगी हुई हाँ? उसकी माता जी है और उसका पिता जी उसके साथ था जो पिता जी को भी चोचते आके ज़ेवे दुन डूे से दुनलों ट्रक के पिछले टायर में फच गी थी, जिनकी मॉकफे फिसमुवरं गिसी उसका पिता ने बयान दी आह गी कि जारी है पोस्मार्टम करवाएंगे अगली कारवाई तो राक्षी के लिए घर आ रहे थी सर्थ आँ राक्षी के लिए अपने सचुराल में आ रहा था यह योगंदर सिंग से योगंदर सिंग साउ उसकी पतनी थी और उसकी लड़की 4 साल की गगन थी तो क्या कर रहे कि ज हमारे चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब कीजिए धन्यवाद